हेलो दोस्तों, आज हम गेहूं के आटे से बनाने वाले हैं एकदम हेल्दी और चटपटा नाश्ता। ये नाश्ता आप रात के बचे हुए आटे से भी बना सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है दो कप गेहूं का आटा। बिल्कुल घर का नॉर्मल आटा है जिससे हम चपाती बनाते हैं। इसमें हम मैदा वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे, बिल्कुल हेल्दी तरीके से इस नाश्ते को बनाएंगे। तो आप देख ही सकते हैं, आटे की रंगत देख के ही पता लग रहा है कि ये प्योर गेहूं का आटा है। आप इस नाश्ते को एक कप गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। अब डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। जितना हमारा आटा है उस हिसाब से हमने यहाँ नमक लिया है और दो नॉर्मल चम्मच यहाँ पर हमने लिया है तेल। कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप खाते हैं वो इसमें ऐड कर दीजिए और अच्छे से आटे में नमक और तेल अच्छे से मिक्स कर दीजिए। हमें इसमें ऐसा नहीं है कि ज़्यादा इसको मिक्स करना है या हमें इसकी इस तरीके से मूठ वगैरह बनानी है, बस हमें हल्का सा मिक्स करना है जिससे जो हमारे आटे पे इस तेल की अच्छे से कोटिंग हो जाए। तो चलिए अब ले लेते हैं हम पानी। इसका हमें गूंदना है आटा। जैसा हम चपाती बनाने के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके का, ना तो आटा हमारा टाइट ही होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गिलगिला या नरम होना चाहिए। तो पानी थोड़ा-थोड़ा लेकर ही इसका आटा बनाएं। तो आटा लगकर यहाँ पर तैयार हो चुका है और आप देख ही सकते हैं कितना स्मूथ आटा हमारा ये लगा है। उंगली लगाने से कितने अच्छे से प्रेस हो रहा है, ना तो ज़्यादा टाइट ही और ना ही ज़्यादा पतला। तो चलिए पाँच मिनट के लिए इसे रख देते हैं एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर हमने ले ली है पत्ता गोभी और इसको हम कट कर लेंगे यहाँ पर लंबे लंबे स्लाइसेस में। छोटे स्लाइसेस हमें बिल्कुल कट नहीं करने हैं, लंबे लंबे ही स्लाइसेस कट करने हैं जो कि हमारे नाश्ते में स्वाद को चार गुना बढ़ा देंगे। तो चलिए पत्ता गोभी कट हो गई है, इसको रख देते हैं हम प्लेट के अंदर। और यहाँ पर हमने काट लिया लंबे लंबे स्लाइसेस में शिमला मिर्ची और अब ले लिए हमने यहाँ पर गाजर। गाजर को भी हम लंबे लंबे स्लाइसेस में ही कट करेंगे। चॉपर में बिल्कुल भी आप इन सब्जियों को चॉप मत कीजिएगा। और यहाँ पर ले ली है मैंने हरी प्याज। तो पहले हम इसका जो वाइट वाला पार्ट है इसको कट कर लेंगे, उसके बाद जो इसका ग्रीन वाला पार्ट है वो कट कर लेंगे। तो इसको कर दिया हमने एक साइड में। तो ग्रीन वाला पार्ट हम थोड़ा सा बड़ा बड़ा ही कट करेंगे जो कि हमारे नाश्ते में अच्छे से दिखाई दे। आप यहाँ पर कोई भी सीजनल सब्जियाँ ले सकते हैं जो सीज़न में आई हुई हैं। तो ये अभी सीजनल सब्जियाँ हैं तो जो सीज़न में है तो मैंने यही लिए। आप इनकी मात्रा यहाँ पर घटा बढ़ा भी सकते हैं, अपने हिसाब से क्वांटिटी ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो एक प्याज को मैंने यहाँ रफली चॉप कर लिया है। तो चलिए आटा देख लेते हैं। सब्जी हमने एक साइड में रख दी है। आटा भी हमने यहाँ पर एक बार दोबारा से अच्छे से स्मूथ कर लिया है और इस आटे को हम बराबर मात्रा में बांट लेंगे। मतलब इनकी जो लोइयाँ है वो बराबर बराबर बना लेंगे, एक जैसी लोइयाँ बनाकर हमने यहाँ तैयार करनी है। तो चलो लोइयाँ बनकर हमारे यहाँ पर रेडी हो गए। अब लेनी है हमने यहाँ पर एक चकली, इस तरह की चकली मोल्ड लेना है और इसमें हमने लगाई है बिल्कुल छोटी वाली जाली। आप देख ही सकते हैं, आप यहाँ पर मोटी जाली का यूज़ भी कर सकते हैं, पर मैंने सबसे छोटी वाली जाली यहाँ पर लगाई है। आप यहाँ पर ट्रेडिशनल चकनी मोल्ड का भी यूज़ कर सकते हैं।
और अगर ये चकली आपके पास ना हो तो आप ये ऑनलाइन डेढ़ सौ या दो सौ रुपये में मिल जाती है। आप मंगाकर घर में रख सकते हैं, क्योंकि ये बहुत चीज़ों के काम आती है, जैसे नमकीन वगैरह, सेव भुजिया बनाने के, या फिर कई तरह के हम नाश्ते इस चकली से बना लेते हैं। तो आप ये फ्लिपकार्ट या अमेज़ोन से मंगा सकते हैं। तो बस ये जो हमारे आटे के पेड़े हैं, ये इसमें इस तरीके से डालकर आप एक पेड़ा या दो पेड़ा डाल सकते हैं अपनी मर्जी से, और इस तरीके से इसे बंद कर दीजिए। अब एक साइड हमने गैस पर रख दिया था एक कढ़ाई में गर्म पानी होने के लिए। जब गर्म पानी अच्छे से बिल्कुल गर्म हो जाए, उसी के बाद इस नाश्ते को इसमें हमें इस तरीके से तोड़ना है। तो पानी में उबाल आ चुका था और उबाल आने के बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा फ्लेम को मीडियम कर दिया है और इस तरीके से अब इस चकली से हम इसको चलाते हुए ये जो हम बना रहे हैं नूडल्स, ये तोड़ते जाएंगे। तो ये नूडल्स हमें ज़्यादा लंबे नहीं बनाने हैं। जब थोड़े से लंबे हो जाए तो आप इसको यहाँ पर कैंची या चाकू से इस तरीके से कट कर दीजिए, जैसे मैंने करके दिखाया। बस इसी तरीके से आप चकली में से नूडल्स निकालते जाएं। और हाँ, आप बेफिक्र रहिए, ये बिल्कुल भी एक दूसरे से चिपकते नहीं हैं और ना ही चिपकेंगे। तो आपको बस इसको इस तरीके से निकालते जाना जब तक हमारी कढ़ाई भर ना जाए या जितने आप एक बार में इस कढ़ाई में नूडल्स निकाल ना ले। बचे हुए आटे का तो इस नाश्ते में बहुत बढ़िया उपयोग हो जाता है और बच्चों को कुछ नया खाने को मिल जाता है। तो जब भी अब आपका आटा बच जाए तो एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो देखिए सारे नूडल्स हमने तोड़ लिए थे। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और डालेंगे थोड़ा सा नमक। तेल डालने से जो हमारे नूडल्स है थोड़े चिकने हो जाएंगे और नमक डालने से ये थोड़े खारे हो जाएंगे। तो चलिए सात मिनट हमने इन्हें अच्छे से पका लिया है मीडियम फ्लेम पे। गैस अब कर देंगे यहाँ पर बंद। अब इन नूडल्स को हम एक स्ट्रेनर में या इस तरीके की छलनी में निकाल लेंगे, जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे आ जाएगा और ऊपर से हम डालेंगे ठंडा पानी या टंकी का नॉर्मल पानी, आप कुछ भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो चलिए दो तीन बार हम इन्हें अच्छे से वॉश कर देंगे, यानी कि इन्हें ठंडा कर देंगे। और आप देख ही सकते हैं एक एक नूडल्स हमारा कितना खिला खिला बना है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। तो चलिए अब इन्हें रख देते हैं एक साइड में और एक कर लेते हैं छोटी सी तैयारी। तो कढ़ाई में हमने डाला है यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल और इसमें हम यहाँ पर डालेंगे चार या पाँच लहसुन की कलियाँ लंबी लंबी कट कर कर। इस नाश्ते में लहसुन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो ज़रूर से डालें अगर आप खाते हैं तो। तीन चार ही मिर्ची हमने चीरा लगाकर बीच में से इसमें ऐड कर दी है। अब डालेंगे इसमें प्याज के स्लाइसेस जो हमने कट कर कर रखे थे। अब प्याज को हमें यहाँ जब तक भुनना है जब तक ये हल्के पिंकिश ना हो जाए, हल्का सा इनका कलर चेंज करना है, ज़्यादा हमें इनको भुनना वुनना बिल्कुल नहीं है। तो चलिए अब ये बढ़िया से ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सीजनल सब्जियां जो हमने कट कर कर रखी थी। जैसे सबसे पहले हम डालेंगे गाजर, फिर इसके बाद डालेंगे इसमें कटी हुई शिमला मिर्ची, और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे पत्ता गोभी। आप यहाँ पर और भी सब्जियाँ बढ़ा सकते हैं या इनमें से कोई सब्जी आपके पास ना हो तो आप यहाँ पर घटा भी सकते हैं। और हाँ, आप इसमें स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास स्वीट कॉर्न है। बच्चों को स्वीट कॉर्न का जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा भाता है। तो यहाँ पर सब्जियों को हम थोड़ा सा मिक्स दे देंगे क्योंकि हमें इन सब्जियों को भूनना नहीं है, सिर्फ इनको करना है हमें क्रंची, हल्का सा कच्चापन निकालना है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। अब लास्ट में हम यहाँ पर डाल रहे हैं जो हमने हरी प्याज कट कर कर रखी थी, वाइट और ग्रीन वाला भाग, वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और सब्जियों को हम यहाँ मिक्स देते हुए क्रंची कर लेंगे। तो अभी जो सब्जियाँ हैं आप देख ही सकते हैं अच्छे से क्रंची हो गई है और ना यह ज़्यादा गली है और ना ही ज़्यादा पकी हैं। अब इसमें डालेंगे हम कुछ सॉसेज, जैसे हमने डाली है एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस और एक ही चम्मच डाली है यहाँ पर हमने टमाटो सॉस और एक ही चम्मच डाला है यहाँ पर सोया सॉस। इन सॉसेस के साथ ये नाश्ता बहुत परफेक्टली बनता है, पर एक बार के लिए अगर आपके पास ये सॉसेज ना हो तो आप इसके बिना भी इस नाश्ते में नमक और काली मिर्च डाल के इस नाश्ते को बना सकते हैं। बस लास्ट में डाला था हमने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और अब ऐड कर दिया हमने इसमें नूडल्स जो हमने बनाकर एक साइड में रखे हुए थे। बस अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से यहाँ मिक्स कर देंगे। जो हमारे नूडल्स हैं उनके ऊपर इन सॉसेज और सब्जियों की कोटिंग हो जाए जब तक हमें इन्हें मिक्स देना है, क्योंकि जब हम एक एक करके नूडल्स खाएंगे तो उसमें इन जो सॉसेज है और जो हमारी सब्जियां हैं उनका फ्लेवर अच्छे से आए। तो ये देखिए, आप देख ही सकते हैं एक एक नूडल्स पे हमारे अच्छे से कोटिंग चढ़ चुकी है, यानी कि नूडल्स हमारे बन चुके हैं। हमें यहाँ पर नूडल्स को सिर्फ दो मिनट के लिए ही अच्छे से कुक करना है और दो मिनट हमारी हो चुकी है, अच्छे से सारी चीज़ें एक दूसरे में मिल चुकी है। अब गैस कर देंगे बंद। तो चलिए इन्हें सर्व कर लेते हैं। और आप देख ही सकते हैं कितना टेम्पटिंग नाश्ता बनकर हमारा तैयार हुआ है। जब भी आपके घर में आटा बच जाए या आटा भी ना बचे तो ताज़े आटे से आप इनको झटपट दस मिनट के अंदर बनाकर रेडी कर सकते हैं। और घर में बच्चे क्या बड़े क्या सभी को ये नाश्ता बहुत भाने वाला है। और क्योंकि हमने आटे से बनाया है तो ये चटपटे और स्वादिष्ट के साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, क्योंकि हमने इसमें यूज़ करी है सब्जियां। तो एक बार इसको आप ज़रूर से बनाइएगा, यानी कि ट्राई ज़रूर करिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए thanks for watching.